मान लीजिए आपका फ़ोन कभी खो जाए तो आप क्या करोगे? आपका डाटा तो चला जाएगा। मगर आप अब देखिए करेंगे क्या, आप अपने मोबाइल फ़ोन की जो आपने जीमेल आईडी बना रखी होगी ना, उसको लॉगिन कीजिए किसी भी फ़ोन पे या कंप्यूटर पे, लैपटॉप पे, जहाँ मर्जी, और आप वो सारा डाटा वापस निकाल सकते हैं उसमें। दोस्तों स्मार्टफोन का यूज़ अगर आप करते हो तो कुछ बातें आपको पता होनी चाहिए। सबसे पहले बात करता हूँ स्टोरेज के बारे में। स्टोरेज के बारे में बता, देखिए एक तो होती है मोबाइल की स्टोरेज और एक होती है एक्सटर्नल स्टोरेज, जिसे हम मेमोरी कार्ड भी बोलते हैं और पेन ड्राइव भी बोलते हैं, हार्ड डिस्क की फॉर्म में भी उसे बोलते हैं। देखिए इसके अलावा एक और स्टोरेज होती है जिसे हम बोलते हैं Google स्टोरेज। काफ़ी बंदों को ये पता भी होता है और काफ़ी बंदों को नहीं पता होता। देखिए क्या होता है, काफ़ी बार मेरे पास दुकान पर कस्टमर आता है मेमोरी कार्ड लेने के लिए, चार जी बी, आठ जी बी या सोलह जी बी। उसको असल में पता ही नहीं होता कि Google स्टोरेज नाम की भी कोई चीज़ होती है। अगर आपने अपने स्मार्टफोन में जीमेल आईडी बना रखी है तो डेफिनेटली आपके पास पंद्रह जी बी की स्टोरेज Google ने दी है आपको, आपको उसका यूज़ करना है।
तो क्या करूँ नहाऊं?
देखिए कैसे यूज़ करना, मैंने आपको सिंक करने की वीडियो अलग से बना रखी है, आप देख सकते हैं, वरना आप इंटरनेट पर कैसे भी देख सकते हैं कि Google पर अपना डाटा कैसे सिंक करना है।
वो आप क्या बोल रहे हो वो समझ में नहीं आ रहा है। वो क्या नीचे सबटाइटल भी नहीं है ना?
देखिए फ़ोन के बारे में बात ऐसी होती है, अगर फ़ोन के अंदर जो डाटा आपका है, मान लीजिए आपका फ़ोन खो जाता है या टूट जाता है या डिस्ट्रॉय हो जाता है किसी भी तरीके से, तो आपका डाटा नहीं मिलेगा, डाटा तो गया, है ना।
Talking that nigga that's snitch.
और अगर मेमोरी कार्ड आपका ख़राब हो जाता है, कभी-कभी देखिए क्या होता है कि दो साल तक मेमोरी कार्ड लगा हुआ है फ़ोन के अंदर, हमने ज़्यादा उस पर ध्यान नहीं दिया, उसके बाद वो करप्ट हो जाता है, कॉपी कर सकते हैं ना उससे कुछ निकाल सकते हैं।
बताओ।
कभी-कभी मेमोरी कार्ड भी ख़राब हो जाता है। तो मगर एक स्टोरेज ऐसी है आपके पास, हर किसी बंदे को नहीं पता यार Google स्टोरेज भाई उसका यूज़ किया करो, पंद्रह जी बी फ्री होता है, उसके बाद वो कुछ चार्जेस अपने लगा देता
देखा धीरे धीरे सींग निकलने शुरू हो गए।
है। Google पे आप देख सकते हैं कितने चार्जेस उसके लगते हैं, मगर पंद्रह जी बी तक आपका डाटा, फ़ोटो, वीडियो और कॉन्टैक्ट नंबर, मैसेजेस वगैरह ये आप सेव कर सकते हैं Google स्टोरेज पे, ठीक है। ये फ्री होता है। ये एंड्रॉयड फ़ोन में तो आपको ये ऑप्शन मिलता है, ठीक है। आईओएस डिवाइस में भी आप, आपको अलग से मिलता है, उसमें आई क्लाउड स्टोरेज के नाम से होता है, ठीक है। इसमें Google स्टोरेज के नाम से है। तो दोनों जगह आपको डाटा मिल जाता है और इसमें आप ज़्यादा समय तक सेव कर सकते हैं, मतलब लाइफ टाइम आपका डाटा पड़ा रहेगा। जो आपके ज़रूरी डॉक्यूमेंट हों वो आप सेंड कर दीजिए जीमेल आईडी पर, अपनी जीमेल आईडी पर, उसको आप ही एक्सेस कर सकते हैं। मान लीजिए आपका फ़ोन कभी खो जाए तो आप क्या करोगे, आपका डाटा तो चला जाएगा, मगर आप अब देखिए करेंगे क्या, आप अपने मोबाइल फ़ोन की जो आपने जीमेल आईडी बना रखी होगी ना, उसको लॉगिन कीजिए किसी भी फ़ोन पे या कंप्यूटर पे, लैपटॉप पे, जहाँ मर्जी, और आप वो सारा डाटा वापस निकाल सकते हैं उसमें, है ना। है ना कितनी कमाल की बात।
चले एक काम कर दो सौ रुपए दे और पचास रुपए काट ओवर एक्टिंग के वजह।
तो ये काफ़ी बंदों को पता नहीं होता, दुकान पे आते हैं भाई परेशान हो रहे होते हैं कि भैया मेरे भाई बच्चों की फ़ोटो थी, भैया मम्मी पापा की फ़ोटो थी, वो किसी तरह निकल जाएगी फ़ोन के अंदर से, गलती से रीसेट मार दिया। या फिर मेमोरी कार्ड कभी कभी होता है, निकालते वक्त टूट जाता है। बहुत सारी प्रॉब्लम हम फेस करते हैं, क्योंकि मैं खुद एक मोबाइल रिपेयर वाला हूँ भाई, इसलिए बता रहा हूँ क्यों मैं लोगों को परेशान होते देखता हूँ। तो मैं तो, तो मेरी ऑडियंस भी परेशान ना हो, इसके लिए मैंने आपके लिए ये वीडियो बनानी थी। चलिए अब चलते हैं दूसरी टिप्स की तरफ। अब दूसरी टिप्स आपको बताता हूँ जीमेल आईडी के बारे में। काफ़ी बंदे हैं ना, पता क्या करते हैं, जीमेल आईडी बनाकर भूल जाते हैं। भाई जी जीमेल आईडी जब भी आप क्रिएट करो ना, किसी से भी क्रिएट कराओ। देखिए हमारे इंडिया में सारे बंदे तो पढ़े लिखे नहीं है, आ, कुछ नॉर्मल आदमी भी है, नॉर्मल ज़िंदगी जीने वाले, जिनको मोबाइल फ़ोन से इतना नहीं लगाव होता, जो इतना इसके बारे में नहीं जानते स्मार्टफोन के बारे में, वो क्या करते हैं, जीमेल आईडी किसी से भी बनवा लेते हैं। भाई जब भी कभी किसी किसी से बनवाओ ना, तो उसका पासवर्ड और जीमेल आईडी ये दोनों चीज़ें कागज़ में लिख के अपने पर्स में डाल लिया करो याद करके, वरना मेरे पास है ना भाई दिन में दस बारह कस्टमर ऐसे आ जाते हैं जिनको जीमेल आईडी पता ही नहीं होती अपने फ़ोन की, और वो फिर कहते हैं भैया जीमेल आईडी, ये जीमेल आईडी क्या थी इसमें बताना,
अरे मुझे चक्कर आने लग गया अब।
इसका पासवर्ड क्या होता है, भैया पासवर्ड कैसे पता चलेगा? भाई पासवर्ड पता नहीं चलता, रिकवर करना पड़ता है पासवर्ड। और पासवर्ड रिकवर करने में मान लीजिए दो साल से आपने जीमेल आईडी बना रखी है और अब ज़रूरत पड़ी, कोई भी डॉक्यूमेंट अपलोड करना हो, कोई भी सरकारी काम में ज़रूरत पड़ जाती है। आजकल हर जगह ये जीमेल आईडी का फंडा चल रहा है, आपको पता होगा, आप भली बातें इस बात इस बात को जानते होंगे, आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। तो पासवर्ड की बहुत ज़्यादा ज़रूरत हमें पड़ जाती है, तो आप लिख के रख लिया करें, ठीक है, और अपना टू स्टेप वेरिफिकेशन जरूर करें जीमेल आईडी में। इससे क्या होता है, आपका एक अकाउंट हमेशा सिक्योर रहेगा, ठीक है। मेरा ख्याल है आप जीमेल आईडी वाला फंडा भी समझ गए होंगे मैं कहना क्या चाहता हूँ। जीमेल आईडी बनाए तो उसका जीमेल जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड दोनों चीज़ आपको लिख के रख लेनी है कहीं भी, या तो अलमारी में रख दीजिए कहीं, तो आगे कहीं भी जाके ना भाई साहब भविष्य में जरूरत पड़ेगी आपको।
ये तो लेटेस्ट न्यूज़ है।
मैं ना प्रॉब्लम फेस करता रहता हूँ दुकान पर, ऐसी काफ़ी कस्टमर आते हैं जिन्होंने दो साल से आईडी जीमेल आईडी बना रखी है, मगर अब वो अपना पासवर्ड रिकवर कर रहे हैं, भाई साहब वो नहीं रहा। और अच्छी तरह इस बंदे को याद है कि मैंने पासवर्ड में क्या क्या डाला था, पूरा मतलब रिकवर करते वक्त इसने क्या क्या ऑप्शन फिल करे थे, क्या क्या फॉर्म फिल फिल करा था, वो क्या नाम डाला था, होता है ना, आपने जीमेल आईडी बनाई होगी तो आपको पता होगा। तो वो बंदा पूरी वही चीज़ डाल रहा है मगर हो नहीं रहा। तो ऐसी एक एक प्रॉब्लम नहीं, मैं कई बंदों के साथ प्रॉब्लम देख चुका हूँ, तो आप भी प्रॉब्लम में ना फंसें इसके लिए आपको बताया। तो जीमेल आईडी कभी भी आप बनाए उसका पासवर्ड भी लिख के आप रख लिया करें। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये छोटी सी जानकारी पसंद आई होगी, क्योंकि मेरे पास कस्टमर ऐसे परेशानी में होकर आते हैं, मैंने सोचा अपनी ऑडियंस को भी ये बातें बताई जाए।
ये बड़ी अच्छी बात कही है आप।
तो वीडियो कैसी लगी कमेंट करके मुझे जरूर बताना। अगर चैनल पर नए मेहमान है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक भी कर देना, इससे हमारा हौसला बढ़ता है आगे आपके लिए वीडियो बनाने के लिए। मिलता हूँ फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए बिट्टू भाई को इजाज़त दीजिए। जय हिंद और जय भारत।